है हैं आज अभरेवान चेयर्डेज क्लासिस्स में आपका स्वाकत हैं आज हम पढ़ने वाले हैं ऐस्टिक एसेड टू एसिटामाइट याड़ हम ऐस्टिक एसिटेज से माइड पनाएँगे तो देखते हैं आपके शेटीक ए Acid to Acetamide आज हम Acetic Acid को Convert करेंगे Acetamide में तो सबसे पहले हम Acetic Acid का Formula लिखते हैं यह होगा CS3COOH और जो Acetamide है इसका Formula है CS3COOH2 में साज हम CS3COOH को Convert करने वाले हैं CS3COOH2 में तो देखते हैं Reaction को यह होगा CS3COOH Acetic Acid Acetic Acid Acetic Acid से Acetamide यानि CS3COOH2 बनाने के लिए सबसे पहले इसके विक्रिया NS3 यानि Ammonia के साथ कराते हैं और जब यह Ammonia के साथ अभिक्रिया करता है तब जो NS3 है वो Acetic Acid में सीधा जुड़ जाएगा लगके और यह बन जाएगा NS3 के साथ में H चुड़का NH4 यानि CS3COOH4 NH4 और इसका नाम होगा Ammonium Acidate और Ammonium Acidate को जब हम हीट करेंगे तब यहां से देखिए Ammonium में यानि NH4 में H जो है वो 4 है यहां से 2H और यहां से 1O रिलीज हो जाएगा H2O के रूप में और यह CS3COONH2 बना लेगा और इसका नाम होगा Acetamide प्रेशन को देख लिजिए Acetic Acid से Acetamide बनाने के लिए सबसे पहले हमने इसके विक्रिया Ammonia के साथ कराई यानि NH3 के साथ कराई फिर क्या होगा Ammonium Acetate बनेगा जो NH3 है वो सीधर जाके H के साथ जुड़ जाएगा और यह NH4 बना लेगा अब यह Ammonium जो Acetate बना है इसमें से H2O रिलीज हो जाएगा हीट करने पर यानि यहां से 2H और यहां से 1O H2O के रूप में रिलीज होगे यहां पर बचा है CS3CO 1O निकल चुड़ा है H के साथ में और यहां पर 2H बचे हुए है N के साथ यानि CS3CO NH2 यही हो गया Acetate मुझे उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शियर करना न बोले और चैनल को सस्क्राइब जरूर करें थैंक यू